Students, आप देख रहे हैं IBPS Guruji और जैसा कि आप सभी को पता चल गया है कि कल IBPS PO ने IBPS ने Institute of Banking Personnel Selection ने 19 पीस का सारे पोस्ट का यानी PO, SO और क्लर्क का रिजल्ट दे दिया। ठीक है, तो आज हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं कि कट ऑफ क्या रहा है PO के लिए, SO के लिए और Clerks के लिए। ठीक है, और वो कट ऑफ कैसे आता है। काफ़ी सारे बच्चों को ये कन्फ्यूजन है कि भाई क्लर्क में मतलब कट ऑफ ये दिखा रहा है, मेरा कट ऑफ ये है, मैक्सिमम कट ऑफ क्या है, मिनिमम कट ऑफ क्या है, वो जो डेट लिखी है वो डेट क्या है। तो उन सारे सवालों की चर्चा कर, करने वाले हैं हम इस वीडियो में। और जिन जिन का सिलेक्शन हो गया उनको हार्टिएस्ट कॉन्ग्रेचुलेशन, उनको धन्यवाद, उनको बहुत बहुत बधाइयाँ। और जिनका नहीं हुआ है उनको कभी भी हार नहीं माननी चाहिए, क्योंकि आप हार तभी जा तब आप हारते तब हो जब आप मेहनत करना छोड़ देते हो, प्रयास करना छोड़ देते हो। तो कभी भी होप मत छोड़ना, डटे रहना। इस बार मतलब दस गुना मेहनत की होगी तो अगली बार बीस गुना मेहनत करके जाएंगे, बट सिलेक्शन पक्का ले आएंगे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं कि IBPS PO का कट ऑफ क्या रहा था। तो यहाँ पे मैं बता दूं कि यहाँ पे IBPS PO का प्रोविजनल जो अलॉटमेंट कट ऑफ है वो ये रहा, जिसमें unreserved, U R stand for unreserved यानी जनरल कैटेगरी के लिए रहा था 60.58, ये है मैक्सिमम स्कोर। मतलब मान लो कि 2000 बच्चे सिलेक्ट हुए हैं अनरिजर्व कैटेगरी में, तो उसमें कोई एक बंदा तो होगा ना जिसका टॉप स्कोर होगा, तो ये 60.58 वो उसका मार्क्स है। ठीक है, और जो लोएस्ट कट ऑफ जहाँ पे रुक गया, जिसकी नीचे के मार्क्स वाले को लिया नहीं गया, वो कट ऑफ है 44.44। मेरे ख्याल से आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा कि आपको कौन सी कट ऑफ देखनी चाहिए। कट ऑफ मतलब 44.44, वो कट ऑफ हम काउंट करेंगे। और ये 19/1/1996 ये है डेट ऑफ बर्थ उस बंदे की जिसका ये कट ऑफ है। ठीक है, समझ में आई बात? ठीक है, बढ़िया। तो इसी तरह से ये EWS यानी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन जो हाल ही में नई कम्युनिटी बनी है उसका ये कट ऑफ है मैक्सिमम और ये मिनिमम। तो हम जनरली मिनिमम कट ऑफ देखते हैं कि भाई अनरिजर्व कैटेगरी का 44 गया है और EWS का 40.82 गया है और OBC का 40.27। ये कट ऑफ आउट ऑफ 100 है और ये कट ऑफ मेंस एग्जामिनेशन और इंटरव्यू के मार्क्स में से है, मतलब उन दोनों के मार्क्स कंबाइंड होके हैं। ठीक है, अब मेंस एग्जामिनेशन कितने मार्क्स की हुई थी तो 225, इंटरव्यू कितने मार्क का हुआ था 100, इन दोनों का मिलके ये 225 मार्क का कन्वर्ट होता है 80% में और इंटरव्यू का कन्वर्ट होता है 20% में, और मार्क्स निकल के आते हैं 100% में इन दोनों का ऐड होके, तो तब जाके ये 44 बनता है। ठीक है, तो 44 मार्क्स नहीं है, 44% कट ऑफ है।
ठीक है। और ये 100 में से स्कोर, अ, अ, मतलब लाया गया है, उसको रेशियो वाइज डिवाइड किया गया है, उसको शॉर्ट किया गया है, ठीक है। उसी तरह से ये एस टी की कट ऑफ 33.24 और ये एस, एस सी की कट ऑफ 36.02, ठीक है। और उन बच्चों को जिन बच्चों का सिलेक्शन इस बार तो नहीं हुआ है बट उनको रिजर्व लिस्ट में नाम मिला है। रिजर्व लिस्ट यानी, अ, काफ़ी सारी वैकेंसीज ऐसी रहती है कि जो लोग ज्वाइन नहीं करते हैं वो लोग, अ, मतलब दूसरी जॉब ले लेते हैं या तो फिर ज्वाइन ही नहीं करते, तो वो वैकेंसी खाली हो जाती है और वो अगले साल उन बच्चों को दी जाती है जो रिजर्व लिस्ट में नाम है, ठीक है। तो रिजर्व लिस्ट की कट ऑफ जो, अ, रुकी है वो है 44.02, यानी 44.02 अनरिजर्व कैटेगरी में जिसका उसके अबव या उतने मार्क है और 44.43 तक उनको, अ, रिजर्व लिस्ट में रखा गया होगा और उनको अगले साल उनका रिजर्व लिस्ट का रिजल्ट आएगा। उसी तरह से ये इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए है, ये ओबीसी के लिए है, ये एसटी एससी के लिए है, तो ये आप देख सकते हो, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा कि कट ऑफ यानी क्या। ये 100 में से कट ऑफ होता है जिसमें मेंस एग्जामिनेशन टोटल 225, अ, स्कोर होता है, उसका 80% स्कोर काउंट किया जाता है और इंटरव्यू के 100 मार्क्स में से उसका 20% स्कोर मार्क, अ, मार्क किया जाता है और ये 80% और 20% मिला के 100 में से ये स्कोर, अ, मतलब, अ, जनरेट होता है, ठीक है। चलो Sectional Cut-Off की भी बात कर लेते हैं कि IBPS PO 2019, अ, 20 का Sectional Cut-Off क्या रहा था। तो अनरिजर्व कैटेगरी का मतलब मेंस एग्जामिनेशन का कट ऑफ की बात करें, ये क्या था, ओवरऑल कट ऑफ था मेंस प्लस इंटरव्यू का। अगर मैं बोलूँ कि मेंस एग्जामिनेशन का कट ऑफ क्या था, तो अनरिजर्व कैटेगरी का मेंस एग्जामिनेशन में आउट ऑफ 225 में से 71.25 मेंस एग्जामिनेशन का कट ऑफ था। ई डब्ल्यू एस के लिए 65.88 रहा था, ओ बी सी के लिए 70.25 रहा था और एस टी के लिए 38.13 रहा था और एस सी के लिए 55.63 रहा था, ठीक है। अब Sectional Cut-Off की बात करूं कि भाई ये तो हमने समझ लिया, तो रीजनिंग एबिलिटी में Sectional Cut-Off unreserved category यानी जनरल वालों के लिए 7.25 रहा था, 75 रहा था और S T S C P W D O B C वालों के लिए 5.50, ठीक है। यानी आपको रीजनिंग में ये, ये Sectional Cut-Off था, ठीक है। बट Sectional Cut-Off के बाद ओवरऑल कट ऑफ तो आपको क्लियर करना ही था। डेटा एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन में two, अ, five point twenty five unreserved के लिए और 2.50 बाकी सारी कम्युनिटी के लिए। इंग्लिश लैंग्वेज में 14.25 अनरिजर्व्ड के लिए Sectional Cut-Off था और 10.75 बाकी सारी, अ, अ, कैटेगरी के लिए, कम्युनिटी के लिए। और जनरल अवेयरनेस, अ, 8 रहा था, अ, अनरिजर्व कैटेगरी के लिए और S T S C P W D, अ, के लिए स-, फाइव, अ, फाइव रहा था। और डिस्क्रिप्टिव पेपर में टोटल, अ, 10, अ, मार्क्स का, अ, मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स था, कट ऑफ था सेक्शनल, और O B C general category S T S C और पी डब्ल्यू डी के लिए 8.75 रहा था। तो आपको ये जो कट ऑफ दिख रहा है ना, ये मेंस एग्जामिनेशन और इंटरव्यू का मिला के रेशियो वाइज 80-20 में डाल के 100 में से दिया जाता है। अगर आप मेंस एग्जामिनेशन के स्कोर कार्ड की बात करोगे तो यहाँ पे कैटेगरी वाइज कट ऑफ मैंने डिस्प्ले किया है और यहाँ पे Sectional Cut-Off डिस्प्ले किया है। आप वीडियो पॉज करके आराम से देख सकते हो, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगर आप बात करते हैं कि पिछले साल कितना कट ऑफ रहा था, तो पिछले साल अगर मैं बात करूं कि कट ऑफ कितना था, मेरे पास डेटा है, रुको एक मिनट। Sectional Cut-Off की बात करूँ तो पिछले साल यानी 19-20 का तो हमें पता चल गया कि 14.25, रीजनिंग का 7.25 है, तो पिछले पिछले साल रीजनिंग का 10.25 था, यानी इससे ज़्यादा था, पिछले साल से ये कम हुआ है। डेटा एनालिसिस की बात करें तो इस साल 5.25 है, तो पिछले साल था 4.50, इस साल इसका ज़्यादा है, ठीक है। इंग्लिश की बात करें तो 14.25 है इस साल, पिछले साल 11.25 था। और जनरल अवेयरनेस की बात करें तो पिछले साल भी 8 था, इस साल भी 8 है। और डिस्क्रिप्टिव पेपर की बात करें तो पिछले साल भी 10 था, इस साल भी 10 है, ठीक है। तो ये हमारा पीओ का कट ऑफ की बात हो गई। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा कि Final cut off क्या है और मेंस एग्ज़ाम कट ऑफ क्या है, ठीक है। Final cut off out of 100 में से बनती है और ये 100 मतलब कैसे होती है, मेंस एग्जामिनेशन का 80% होता है और इंटरव्यू का 20% होता है, और मेंस एग्जामिनेशन की कट ऑफ 225 में से निकलती है, ठीक है, जैसे यहाँ पे डिस्प्ले है, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि आपको कंप्लीट समझ में आ गया होगा। तो बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर कि IBPS clerk का कट ऑफ क्या रहा। तो ये मैक्सिमम स्कोर है, आप थोड़ा जूम करके देख लेंगे तो आपको स्टेट वाइज मिल जाएगा, या तो आपको डिस्क्रिप्शन में मैं ये PDF की लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर लेना और देख लेना इत्मीनान से, ठीक है। ये मैक्सिमम है, यानी मतलब जितने स्टूडेंट सिलेक्ट किए हैं उसमें मतलब टॉपर्स जो है उसकी कट ऑफ है, ठीक है। अगर आपको मिनिमम कट ऑफ देखनी है तो ये है मिनिमम स्कोर, यानी ये मतलब स्कोर के नीचे वाले स्कोर को लिया नहीं गया, मतलब कट ऑफ यहाँ पे रुक गई। जैसे कि गुजरात की बात करें तो ये है एससी का 34.50 पे रुक गया और एससी का सॉरी एसटी का 25 पे रुक गया और एससी का 34.50 पे रुक गया, ओबीसी का 36.13 पे रुक गया और ईडब्ल्यूएस का 37.13 पे रुक गया और अनरिजर्व्ड का 42.25 पे रुक गया। अब यहाँ भी काफ़ी लोगों को डाउट है कि सर मतलब मेरा तो इससे ज़्यादा मार्क है। अरे भाई ये कट ऑफ है, कट ऑफ मतलब ये कितने में से अराइव्ड हो गई, 100 मार्क्स में से अराइव्ड होगी। आपका पेपर कितने मार्क्स का था? 200 मार्क्स का था, 200 का था ना, तो 200 में से मतलब आपका मतलब जो आपको स्कोर मिला है वो 200 में से मिला है। मान लो कि 200 में से मुझे स्कोर मिला है 70, तो मेरी कट ऑफ तो इसकी आधी होगी ना, तो मेरी कट ऑफ 100 के हिसाब से तो 35 ही हुई, तो 35 के हिसाब से मैं पास हूँ या फेल, तो फेल हूँ, क्योंकि ओबीसी सॉरी अनरिजर्व में 42.25 कट ऑफ था, ठीक है। और उसके नीचे जो डेट लिखी गई है वो है वो उस कैंडिडेट की बर्थ डेट जिसका ये कट ऑफ क्लियर हुआ है, ठीक है। और N S stand for not applicable, मतलब उस स्टेट में कोई candidates नहीं है या तो कोई एप्लीकेशन नहीं है, ठीक है, या तो कोई वैकेंसी ही नहीं है। समझ में आ गया आपको? मैं इसकी भी PDF लिंक दे दूंगा, आप डिस्क्रिप्शन में से उसको डाउनलोड कर लेना और इत्मीनान से देख लेना कि आपका स्टेट का कट ऑफ क्या रहा होगा। और मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा कि ये कट ऑफ कैसे अराइव्ड हुई है। आपका जो स्कोर है वो 200 में से है और कट ऑफ जो है वो 100 में से है, मतलब आपका स्कोर जो भी आया होगा उसको आधा करना रहेगा। और ध्यान रखना इसमें भी Sectional Cut-Off है, मतलब अगर आपने मान लो कि 42.25, अ, कट ऑफ है, मतलब आपने 42 से ज़्यादा सिक्योर्ड की है बट आपका सेक्शनल में नहीं हुआ है, तो आप अल्टीमेटली सिलेक्शन नहीं लोगे, नहीं मिलेगा, ठीक है। अ, पेज 2 की भी मैंने यहाँ पे दिखाई है, अ, थोड़ा ब्लर दिखेगा क्योंकि पेज बड़ा है, तो आप चाहो तो डिस्क्रिप्शन में देख लो या तो फिर वीडियो पॉज करके थोड़ा जूम इन करके देख लो। अगली बात करते हैं, अ, रिजर्व लिस्ट की। तो रिजर्व लिस्ट की भी ये कट ऑफ रुकी है, वो मैंने आपको दिखाई है, आप ध्यान से देख लेना और डिस्क्रिप्शन में से डाउनलोड कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगली बात करते हैं तो IBPS SO, अ, की कट ऑफ क्या रही थी। तो ये मैक्सिमम कट ऑफ है, जैसे कि IT officer scale 1 के लिए, अ, अनरिजर्व कैटेगरी की मैक्सिमम कट ऑफ गई 64.07, बट हम मैक्सिमम कट ऑफ नहीं देखेंगे, हम देखेंगे मिनिमम कट ऑफ, क्योंकि ये 100 बच्चे सेलेक्ट किए गए, किए गए होंगे तो उसमें से जो, अ, मतलब टॉपर्स है उसकी ये कट ऑफ है। हमें तो मिनिमम देखनी है कि भाई मिनिमम कितना गया है, वहाँ से मतलब बिलो वाले का नहीं लिया गया है। तो IT officer scale 1 unreserved category का 37.73 पे मेरिट रुक गया है। अब बोलेंगे कि क्या भाई ये, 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 ये कैसे मान रहा है, तो ये भी आपको बता दूं कि मेंस एग्जामिनेशन और इंटरव्यू का मिला के स्कोर है और ये आउट ऑफ 100 में से, अ, स्कोर है, ठीक है। और ये 100 स्कोर कैसे आया होगा, तो मेंस एग्जामिनेशन और इंटरव्यू, मेंस एग्जामिनेशन का 80% लिया जाता है और इंटरव्यू का 20% लिया जाता है और फिर बनता है, अ, 100। तो आपको जो स्कोर दिखा रहा होगा उसका 80% निकालिए, आपको इंटरव्यू का स्कोर मिला होगा उसका 80% निकालिए और उसको जोड़ दीजिए, तो आपका ये कट ऑफ क्लियर होना चाहिए, इसके अबव होना चाहिए, तो आपका सिलेक्शन हो गया होगा, अदरवाइज आपका सिलेक्शन नहीं होगा। 37.73 मार्क्स आए हैं, इसका मतलब ये नहीं कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा, आपका आउट ऑफ 100 यानी ये जो प्रोसीजर में वो होना चाहिए, मतलब आपका मेंस एग्जामिनेशन में 37 पॉइंट, अ, मतलब 50 मार्क्स हैं, तो उसका मतलब ये नहीं क्योंकि उसको रिड्यूस किया जाएगा। अगर मेरे मेंस एग्जामिनेशन में 100 मार्क्स आते हैं तो उसके मार्क्स गिने जाएंगे 80, सॉरी हाँ 80, क्योंकि 80% गिना जाएगा। और इंटरव्यू में मार्क आते हैं मेरे 50, तो उसके गिने जाएंगे 20, ठीक है, 20% यानी 10 मार्क ही होते हैं, तो मेरा ये जोड़ के कट ऑफ बनता है 90, तो 90 कट ऑफ से मैं आगे आ जाता हूँ, ठीक है। तो उसी तरह से ये कट ऑफ बनता है। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ रहा होगा।
अब बात करते हैं एग्रीकल्चर फील्ड ऑफिसर की, तो उसका कट ऑफ 64.80 रुका था। राजभाषा अधिकारी के लिए 58.0 पे रुका था, लॉ ऑफिसर के लिए 53.67 पे रुका था, एचआर पर्सनल ऑफिसर के लिए 59.20 पे रुका था और मार्केटिंग ऑफिसर के लिए 51.93 के लिए रुका था। अदर कम्युनिटी के लिए आप देख सकते हो। तो ये मिनिमम कट ऑफ रुका था, यानी ये इसके नीचे जिसका मार्क्स है उनको सिलेक्ट नहीं किया गया, बट कुछ कुछ 0.0 डिफ्लेक्शन के लिए वो लोग रिजर्व लिस्ट में रखते हैं। तो आईटी ऑफिसर में रिजर्व लिस्ट रुका है 34.13 पे, यहाँ पे कितना है 37.73 और ये 34.30 अप्रोक्स 3 जितना है, तो तीन मार्क्स तक आपको रिजर्व लिस्ट में रखा गया है। मतलब इस साल जो ज्वाइन नहीं करेंगे, जो वैकेंसी फिल्ड नहीं होगी उसको फिल कर दिया जाएगा अगले साल ये रिजर्व लिस्ट कैंडिडेट के द्वारा। समझ में आ गई बातें, ठीक है। तो एग्रीकल्चर फील्ड ऑफिसर का रिजर्व लिस्ट 63.80 पर रुका है, मतलब 63.80 और उससे ज़्यादा, और कहाँ तक <clears throat> 64.80, मतलब एक एक मार्क का डिफरेंस है। तो ये आपको रिजर्व लिस्ट में रखा गया है, मतलब अगले साल आपको चांसेस है कि नब्बे अस्सी से नब्बे प्रतिशत आपको जॉब मिल जाए। ऐसा ज़रूरी नहीं कि कंपलसरी आपको मिल जाए, ध्यान रखना, ठीक है। उसी तरह से राजभाषा, लॉ ऑफिसर, एचआर पर्सनल और मार्केटिंग स्केल का। <clears throat> मुझे उम्मीद है कि आपको क्लियर हो गया होगा कट ऑफ रिलेटेड सारे डाउट, ठीक है। अगर आपको कट ऑफ रिलेटेड सारे डाउट क्लियर हो गए हैं, आपको इनके पीडीएफ्स चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से सारे पीडीएफ डाउनलोड कर लो। और, और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना चैनल को। साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं आपके लिए नया वीडियो अपलोड करूं तो आपको उसका नोटिफिकेशन सीधा मिल जाए। और मैं सबसे ज़्यादा ऑनलाइन होता हूं Instagram पे, तो आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हो और PDF के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में।